नमस्कार, आज क्लास दस का हम लोग विज्ञान पढ़ेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है दो हज़ार सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ये हर साल देखने को मिला है। रुधिर और लसिका में अंतर स्पष्ट कीजिए, मतलब रुधिर और लसिका में क्या क्या अंतर है, डिफरेंट है, इसके बारे में हम लोग को जानना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यहाँ देखते हैं रुधिर रंगहीन नहीं होता है। रुधिर जो होता है रंगहीन नहीं होता है, इसका रंग क्या होता है, लाल होता है। याद रखिएगा, रुधिर जो होता है रंगहीन नहीं होता है, इसका रंग क्या होता है, लाल होता है। लेकिन इसके अपोजिट चला जाए विलोम, तो लसिका रंगहीन होता है, आ इसका कोई रंग नहीं होता है, इसका कोई कलर नहीं होता है, ठीक है ना। अब नंबर सेकंड देख लेते हैं, रुधिर में लाल रुधिर कणिकाएं की संख्या अधिक मात्रा में होती है। तो यहाँ ध्यान देते हैं, रुधिर में लाल रुधिर कणिकाएं की संख्या अधिक मात्रा में होती हैं, जबकि अगर देखा जाए लसिका में तो इसमें क्या होता है, इसमें अधिक हो गया। यहाँ पर कॉमन बात एक ही चीज़ है, यहाँ पर अधिक हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, कम हो गया। तो लसिका में लाल रुधिर कणिकाएं की संख्या की मात्रा कम होती है, तो यह कम यहाँ अधिक है, ठीक है ना। अब आते हैं यहाँ नेक्स्ट वाले पे, रुधिर में श्वेत रुधिर कणिकाएं की संख्या की मात्रा कम होती है। श्वेत जो होता है इसमें क्या पाया जाता है, कम पाया जाता है, लेकिन लाल यह अधिक पाया जाता है। इसमें अपोजिट हो गया, उल्टा हो गया है। तो जान लेते हैं, इसमें लसिका में श्वेत रुधिर कणिकाएं अधिक संख्या में पाई जाती हैं। अब आते हैं, यहाँ ध्यान देते हैं नंबर चौथा, इसमें अधिक पाया जा रहा है, देख लीजिए। अब यहाँ आते हैं, रुधिर में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। जैसे कि देखा जाए तो रुधिर में जो भी रुधिर जो होता है उसमें क्या पाया जाता है, प्रोटीन की मात्रा अधिक पाई जाती है, जबकि लसिका इसका अपोजिट हो जाता है, लसिका में प्रोटीन की मात्रा क्या हो जाती है, कम पाई जाती है। तो ये आप लोगों को जहाँ तक देखा जाए तो ये वीडियो आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। <clears throat> एक बार और ध्यान देते हैं हम लोग रुधिर और लसिका में, तो रुधिर रंगहीन नहीं होता है, ये तो क्लियर आप लोगों को हो गया। इसका रंग क्या होता है, लाल होता है। लसिका में क्या होता है, रंगहीन होता है, इसका रंग कोई रंग नहीं होता है। ये जैसे आप लोग पानी देखे हो ना, पानी का क्या होता है, कोई रंग नहीं होता है। ये जैसे कि हर साल पेपर में देखने को मिला है, पहले यहाँ ध्यान दीजिएगा आप लोग, यहाँ हर साल देखने को मिला है। हर साल अगर अंसाल उठाते हैं आप लोग या किसी पेपर को उठाएंगे तो हर साल प्री बोर्ड में तक आ गया है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं सेकेंड नंबर, रुधिर में लाल रुधिर कणिकाएं की संख्या अधिक मात्रा में पाई जाती है। जो लाल होता है उसमें अधिक पाया जाता है, लेकिन लसिका में इसके अपोजिट हो जाता है, लसिका में लाल रुधिर कणिकाएं की संख्या की मात्रा कम होती है। अब यहाँ देखते हैं अगला, रुधिर में श्वेत रुधिर कणिकाएं की संख्या की मात्रा कम होती है, लसिका में श्वेत रुधिर की कणिकाएं की संख्या में कम ए, क्या पाए, अधिक संख्या में पाई जाती है। रुधिर में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है, जबकि अगर देखा जाए तो लसिका में प्रोटीन की मात्रा क्या होती है, यहाँ देखिए यहाँ अधिक है, यहाँ के पर क्या है, कम है। अब आते हैं हम लोग धमनी और सीरा में अंतर पड़ते हैं। ये भी देखा जाए तो हर साल देखने को मिला है, बहुत लाजवाब है ये भी है। धमनी धमनी और सीरा बहुत सरल शब्दों में हम लिखा हूँ इसको, ठीक है ना, तो आप लोग इसको ध्यान देते हैं। धमनी और सीरा यहाँ पर हो गया, ये भी दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस में आया है। तो इसमें देखा जाए तो पहला नंबर है, इसमें रुधिर हृदय अंग से, इसमें रुधिर हृदय से अंग की ओर बहता है। मतलब यहाँ ध्यान देने की बात यह है, जो हृदय होता है, हृदय से कहाँ जाता है, अंग की ओर बहता है। यहाँ पर उल्टा कर दिया, इसमें रुधिर अंग से हृदय की ओर जाता है, यहाँ पर अपोजिट कर दिया, यहाँ से यहाँ तक जो होता है उल्टा कर दिया। इसमें क्या किया, हृदय से अंग में बहता है, इसमें अंग से हृदय की ओर बहता है। तो इसमें क्लियर हो गया आप लोगों को। तो पहला कॉमन बात है कि इसमें हृदय से अंग की तरफ बहता है, इसमें हृदय से अंग से हृदय की ओर बहता है। नंबर दूसरा, इनकी दीवारें अत्यधिक मोटी तथा लचीली होती हैं, लेकिन यहाँ पर उल्टा कर दिया है, इनकी दीवारें पतली, मोटी की जगह पे क्या किया है, पतली, और यहाँ पर अधिक के जगह पे क्या किया है, कम लचीली कर दिया है। अब यहाँ पर तीसरा देख लेते हैं, ये खाली होने पर भी नहीं चिपकती हैं, पिचकती हैं। ये खाली होने पर भी नहीं पिचकती हैं, लेकिन ये देख लेते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है, ये खाली होने पर पिचक जाती हैं। पिचक जाना मतलब एकदम पिचक जाना, कोई भी चीज़ को हम लोग पिचकाते हैं ना, वही वाली बात कर रहे हैं। जैसे प्लास्टिक का होता है गिलास उलास, उसको दबा देते पिचक जाता है, उसी के बारे में कर रहा है। तो यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है, ये खाली होने पर भी नहीं पिचकती है। यहाँ पर देखा जाता है ये खाली होने पर पिचक जाती है, ठीक है ना। अब आते हैं इसका कलर क्या होता है। इनका रंग गुलाबी या चटक लाल होती है। इनका जो रंग होता है गुलाबी होता है या फिर क्या हो सकता है, चटक लाल हो सकता है। ये हरे रंग, ये गहरे लाल या नीले बैंगनी रंग का होता है। तो यहाँ ध्यान देते हैं, यहाँ गहरे लाल एकदम जैसे गहरा बोलते हैं, गहरा हो सकता है या फिर ये नहीं वैसा होगा तो नीले बैंगनी रंग का होता है। अब ये क्वेश्चन विकल्प में एक नीचे का लास्ट है, ये हर साल देखने को मिला है कि जाइलम का मुख्य कार्य क्या होता है, फ्लोएम का मुख्य कार्य होता है क्या है। तो जब जाइलम दे दे तो जान लीजिएगा जल का स्थानांतरण कर रहा है, याद रखिएगा ये बहुविकल्पी में बार बार आता है। जाइलम रहे तो ज से जल, ज से जाइलम। तो लिखा है जाइलम उत्तक पौधे में जल स्थानांतरित करता है। मतलब जाइलम का पूछेगा, वैकल्पिक क्वेश्चन आता है, जाइलम का मुख्य कार्य क्या होता है? तो जल का स्थानांतरण करना होता है। जो पौधे होते हैं उसमें जल को भेजना रहना भेजना रहता है। जबकि पौधों में भोजन का स्थानांतरण, जैसे पौधे पौधे जो भोजन करते हैं उसका स्थानांतरण कौन करता है? तो फ्लोएम करता है। तो ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आता है, फ्लोएम का मुख्य कार्य क्या होता है? तो भोजन को स्थानांतरित करना होता है, ऊतकों के द्वारा भेजा जाता रहता है। तो यहाँ एक आ जाता है कभी कभी एक अंतर बताए थे, जाइलम ऊतक पौधों में भो पौधों में जल स्थानांतरित करता है, जबकि पौधों में भोजन का स्थानांतरण फ्लोएम ऊतक द्वारा होता है। तो ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आता है, फ्लोएम ऊतक द्वारा क्या होता है? तो हमेशा याद रखिएगा भोजन के द्वारा आता है। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक और शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। ठीक है, थैंक यू वीडियो चलाने के लिए।